हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो जैसे कि कल जेकेएसएसबी के द्वारा आप लोगों को इन्फॉर्म करा गया है कि ट्वेंटी थर्ड जून को आप लोगों का एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा female supervisor social welfare department के लिए। कल से लेके अभी तक आप लोगों को बहुत सारी thirty day strategy, last month में क्या करना है क्या नहीं करना है, वो सब आपको बता दिया गया है बहुत सारे लोगों के द्वारा। यहाँ पे मैं जो आपको चीज़ें बताऊंगा आप लोग एक बार इसको ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद इसको इम्प्लीमेंट करिएगा, क्योंकि हम लोग पिछले छः सालों से ये चीज़ करते आ रहे हैं जिसके एंड में हम लोगों को रिजल्ट मिलता आया है। जो लोग इस चैनल पर नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। ट्रिपल एस का क्या मतलब होता है मैं पहले आपको बता देता हूँ। पहला एस था StudyPlan, जिसमें हम लोगों ने आपको सब चीज़ें ऑलमोस्ट पढ़ा दी हैं। उसके बाद जो दूसरा एस होता है स्ट्रेटेजी, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। आपको किसी को भी अगर थर्ड एस यानी कि सक्सेस को अगर देखना है तो उसके लिए अब ये स्ट्रेटेजी क्या होती है, किस तरीके से फॉलो करना है। सबसे पहले तो देखो बहुत सारे बच्चों के जो कॉन्टिन्यूसली मैसेज आ रहे हैं ना, वो ये है कि सर पेपर डिले करवाओ, पेपर पोस्टपोन करवाओ, पेपर को बाद में होना चाहिए, हम लोगों का सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ। देखो ये जो सिचुएशन है ये सबके लिए एक जैसी है, ऐसा नहीं है कि किसी बच्चे को पहले से पता था कि जून में एग्जाम होगा, सबके लिए एक साथ की सिचुएशन है। और आपको बता दूं बहुत बार ये जो आप लोगों ने तैयारी करी है, जो अगर आप तीन चार महीने से तैयारी कर रहे हो, पाँच छः महीने से तैयारी कर रहे हो, ये तैयारी खराब होती है इस एक महीने में, लास्ट के महीने में। और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी तैयारी नहीं भी चल रही होती है, वो बच्चे अपनी तैयारी को क्या करते हैं, इंप्रूव कर देते हैं इस एक महीने में। तो ये चीज़ हम लोग यहाँ पे समझेंगे कि अगर हम लोग पहले से पढ़ रहे हैं तो हम लोग ये गलती ना करें, और अगर हम लोगों ने पहले थोड़ी सी लटरमस्ती या फिर टाइम नहीं था तो उसको भी हम लोग कैसे चीज़ों को अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं, तो उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। पहले पे आपको बता दूं, टॉपिक टेस्ट इसके हम लोग चला रहे हैं पिछले एक डेढ़ महीने से। हम लोगों ने सत्तर नंबर का ऑलमोस्ट टॉपिक टेस्ट करवा दिए हैं। हम लोगों का जो फुल लेंथ टेस्ट का स्केड्यूल है वो ये है, छब्बीस मई से हम लोग शुरू करेंगे। हर एक टेस्ट के बीच में आप लोगों को टाइम दिया जाएगा, स्टार्टिंग के टेस्ट में दिए जाएंगे चार से पाँच दिन, उसके बाद तीन तीन दिन का टाइम आप लोगों को हम लोगों ने यहाँ पे रखा है। अब ये तीन दिन का टाइम क्या होता है, देखो मैं आपको बताता हूँ। टेस्ट कंडक्ट करवाने के लिए हम लोग आपके दस से पंद्रह टेस्ट भी करवा सकते हैं, बीस टेस्ट भी करवा सकते हैं। हम लोगों ने फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में तीस टेस्ट भी करवाए थे। रीजन क्या था, हमारे पास टाइम सफिशिएंट था, बहुत ज्यादा टाइम था। टेस्ट देना, नंबर स्कोर करना, ये मेन पर्पस नहीं होता है। हमें किस चीज़ का ध्यान रखना होता है इस दौरान, पहले हम वो समझेंगे कि ये टेस्ट ज़रूरी क्यों होते हैं। अभी तक हम लोग जैसे चीज़ें पढ़ते आ रहे हैं, मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कैसे पढ़ना है, क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, वो सब डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा सेशन लंबा हो सकता है, बट ध्यान से सुनिएगा, ये आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा। इस सेशन के बाद जो बच्चे कॉन्टिन्यूसली कह रहे हैं कि सर डर लग रहा है, पैनिक हो रहे हैं, वो चीज़ आप लोगों की खत्म हो जाएगी। देखो टेस्ट का मेन पर्पस क्या होता है, टेस्ट का मेन पर्पस होता है एनालिसिस।
कि हम लोगों ने जो चीज़ें पढ़ी हैं, जो हम चीज़ें पढ़ते आ रहे हैं, क्या हम उसको एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं या नहीं। टॉपिक टेस्ट में आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे बच्चे क्या कर रहे हैं, दस में से दस स्कोर कर रहे हैं हर एक टेस्ट में। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि भाई आज का टेस्ट जो है वो सोसाइटी का है, हमें सोसाइटी ही आंसर को मार करना है उस ध्यान से। जब कंप्लीट टेस्ट होता है उसमें हम लोगों को क्या देखना है कि कौन से क्वेश्चन को हमें कितना टाइम इन्वेस्ट करना है, कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जो पढ़ने के बाद भी हमारा गलत हो रहा है, क्या हमारी नेगेटिव मार्किंग जो है वो तो ज़्यादा नहीं हो रही, अगर नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा हो रही है तो उसको कम कैसे करना है। देखो अगर यहाँ पे जेके एस एस बी हमें टाइम देगा तो हम लोग टेस्ट को बढ़ा देंगे। मुझे अगर लगेगा कि नहीं यार चलो तीन टेस्टों में चीज़ें हो गई हैं, हो सकता है मैं इसमें दो या तीन टेस्ट और ऐड कर दूँ। ये फ्लेक्सिबिलिटी हमेशा से ट्रिपल एस पे रही है, लेकिन जो मेन पर्पस है वो हमारे टेस्ट का ये रहता है। और ये एनालिसिस का मतलब ये नहीं कि आप आज टेस्ट दे रहे हो, ठीक है आज पचास नंबर आए, मैं आपको कल दोबारा टेस्ट दे दूँ, कल फिफ्टी टू आए, फिर फिफ्टी फोर आए, ऐसा चीज़ नहीं होती है। आपको प्रॉपर एनालिसिस करना है, आपको पूरा Revise करना है, इसको अटेम्प्ट इसी तरीके से करना है कि आपका एक्चुअल एग्जाम हो। पांच बार पेपर देके जब छठवीं बार पेपर देने जाओगे ना, आपको वो पेपर मॉक टेस्ट ही लगेगा और वो डेफिनेटली इससे थोड़ा सा ईजी होगा, आप लोगों की तैयारी अच्छी होगी, आप लोगों को रिवीजन में हेल्प हो जाएगी। अब जो दूसरा सबसे बड़ा सवाल आता है वो ये आता है कि बच्चे कह रहे हैं कि सर सिलेबस बहुत वास्ट है, रिवीजन करने का टाइम नहीं मिल रहा, Revise कैसे करें? तो वो मैं अब यहाँ पे हम लोग आपस में डिस्कस करेंगे। देखो पैटर्न के साथ आप लोग सब जो है फेमिलियर हो कि 120 नंबर का पेपर होगा और आपको दो घंटे का टाइम जो है वहां पे दिया जाएगा, यानी कि 120 मिनट आपको वहां पे दिए जाएंगे इस पूरे पेपर को सॉल्व करने के लिए। सेक्शंस की अगर मैं बात करूं तो ये टोटल छह सेक्शंस है, जिसमें स्पेशलाइजेशन आपकी 60 नंबर की है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हमें सिर्फ स्पेशलाइजेशन ही पढ़ते रहनी है। अब यहाँ पे जो मैं चीज़ बोलूंगा ना, ये आप लोगों को थोड़ा ध्यान से सुनना है। हमें पेपर को दो हाफ में अब डिवाइड करना है। पहले हाफ में क्या हो जाएगा, पहले हाफ में आ जाएगा जनरल सिलेबस। जनरल सिलेबस में क्या क्या आ गया आपका, जिसमें आपकी GK, English, math, reasoning, science और साथ में कंप्यूटर, क्लियर है। और दूसरा आपका आ गया स्पेशलाइजेशन। अब ये जो दो हिस्सों में मैंने डिवाइड किया ना, मैं आपको बताऊंगा इसको भी अब कैसे करना है। Unit one, unit two, unit three, unit four, five और सिक्स, ठीक है। सबसे पहला काम तो क्या है, हमें इसको दो हिस्सों में डिवाइड करना है, सिक्सटी मार्क्स ईच। अब यहाँ पे क्या आपके दिमाग में दूसरी चीज जो आएगी वो ये है कि सर ठीक है अब क्या करेंगे, कर दिया हम लोगों ने डिवाइड, ये साठ साठ नंबर में दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, बट उससे रिवीजन का क्या पर्पस है मैं आपको बताता हूँ।
दो बार दो शिफ्टों में डिवाइड हम लोगों ने कर दिया तो अब अपने दिन को जो है चार शिफ्टों में डिवाइड करना है। ये मैं आपको बता दूँ, ये एक ऐसी स्ट्रेटेजी है जिसको मैंने फॉलो किया, बहुत सारे अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको फॉलो करवाया। वो आज अच्छी अच्छी पोस्ट पे जॉब कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे ही बन चुके हैं, बहुत सारे बच्चे अभी जो है फाइनेंस क्वालिफाई कर चुके हैं। ये एक स्टैंडर्ड स्ट्रेटेजी है जो मैं खुद अप्लाई करता था, आप लोगों की स्ट्रेटेजी वेरी कर सकती है आपके टाइम के अकॉर्डिंग, बट आप लोग ज़रूरी नहीं है कि इसी को फॉलो करना है, बट आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो, आपको बहुत एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। पहला पॉइंट क्या करना है हम लोगों ने, जो हमारा सिलेबस है दो हिस्सों में हम लोगों ने इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। जब दो हिस्सों में हम इसको डिवाइड कर देंगे, दूसरा हमारी चीज क्या होती है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको लेने हैं ब्लैंक पेपर, ठीक है, उसको साइन करके हमारे पास भेज देने हैं। ऐसा नहीं करना, आपको क्या करना है, ब्लैंक पेपर्स में आप लोगों को क्या करना है, सिलेबस को नोट डाउन करना है। सिलेबस को नोट डाउन का मतलब होता है हाथ से लिखना है। पंद्रह मिनट से बीस मिनट का टाइम आपका यहाँ पे लगेगा। और जो नाइन्टी परसेंट आप लोग कह रहे हो ना कि सर पैनिक हो रहा है, पढ़ाई नहीं हो रही है, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे, ये चीज़ आपकी नाइन्टी परसेंट यहीं पे खत्म हो जाएगी जिस टाइम पे आप लोग अपना सिलेबस नोट डाउन करोगे। आप लोगों ने पहले करा हुआ है तो भी वापस से मैं आपको रिपीट कर रहा हूं, आपको सिलेबस को नोट डाउन करना है, पेजेस पे लिखना है, एक पेज पे एक सेक्शन को लिखना है। जैसे जीके की सेक्शन पे अगर हम आएंगे, आपको एक पेज पे ये सारे टॉपिक्स लिखने हैं, current affairs, Indian history, political, physical, ये सबको आपको नोट करना है। अब नोट जब करोगे, देखो ये क्या है, ये आप लोगों को मैं बता रहा हूं, अब वापस से जब रिवीजन होगी ना तो इस बेसिस पे होगी, पुराने वाले जो बनाए उसको साइड पर रख दो। एक बार सिलेबस को जब नोट डाउन करोगे आपको खुद पता चलेगा लिखते हुए ही उस टाइम पे क्या होता है, हम ना अपने दिमाग के साथ बात करते हैं और हम अपने दिमाग को समझाते हैं। जब मान लो मैं सपोज इंग्लिश लिखूंगा, मैं लिखूंगा पहले मान लो टेंसेज लिखा, रीअरेंज ऑफ जंबल सेंटेंस लिखा, मेरे को पता चल जाएगा हाँ यार ये मैंने टेस्ट दिए हुए, ये मैंने पढ़ा हुआ है, इसके भी मैंने टेस्ट दिए हुए हैं, नरेशन है, इसको भी मैंने किया था, मेरे इसमें पूरे नंबर थे, मॉडल्स था। और लिखते लिखते जब दस नंबर की सेक्शन खत्म होगी आपको होगा हाँ यार ये सेक्शन तो मैंने पढ़ी हुई है, इसको तो मैंने किया हुआ ऑलमोस्ट, इसको कितना टाइम देना है वो आपको वहीं पे खुद ब खुद स्ट्राइक कर जाएगा। जो एक पैनिक या जो एक नर्वसनेस है वो बहुत हद तक कम हो जाएगी। इसीलिए पहला टास्क आपको मैंने यहाँ पे ये दिया है, आपको ये चीज़ करनी है हर एक बच्चे ने, आपको एक बार सिलेबस को नोट डाउन करना है। सिलेबस को नोट डाउन करते ही जो नाइन्टी परसेंट पैनिक आप हो रहे हो, जिन्होंने पढ़ा है खासतौर पे, वो आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब दो सेक्शंस में इसको डिवाइड कर दिया है, अब हम लोग चलेंगे। पहले थोड़ा सा मैं आपको डेज डेज वाइज शिफ्ट पे चलता हूँ। देखो कई लोग होते हैं जो मॉर्निंग पर्सन होते हैं, सुबह जल्दी उठ जाते हैं, कई लोग होते हैं जो रात को पढ़ते हैं, तो आप अपने हिसाब से सेक्शंस को चेंज कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको रेफरेंस दूंगा। अब क्या होता है, हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोगों ने मान लो सिलेबस नोट डाउन कर लिया, उसके बाद आज का दिन हम लोग मैक्सिमम हाफ डे अपना इसी पे लगाएंगे, ताकि हम लोगों के जो आने वाले तीस दिन होंगे उसमें हम लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी। अपने दिन को चार शिफ्टों में डिवाइड हम लोगों ने कर दिया। अपने दिन को चार शिफ्टों में डिवाइड का मतलब ये है कि मान लो सुबह के दो घंटे, दिन के दो घंटे, शाम के दो घंटे और रात के दो घंटे।
अभी आप लोग क्या करते हो, अभी आप हो सकता है दस से बारह बारह घंटे पढ़ते हो, लेकिन आप लोग या अगर ये प्रोडक्टिव आठ घंटे भी करके या छः घंटे भी इस तरीके से करके बहुत ज़्यादा आपको जो एक होगा ये हेल्पफुल रहेगा। आपके एक पूरा सीक्वेंस में चीज़ें चलेंगी। देखो रैंडमली भागने से बेटर होता है एक प्लान वे में, एक डायरेक्शन में भागना। आप लोग हो सकता है फिनिशिंग लाइन क्रॉस नहीं कर पाओ, लेकिन आप उस पॉइंट तक पहुँच जाओगे जो आपको हेल्प करेगा आने वाली चीज़ों के लिए भी, ठीक है। अब शिफ्ट को डिवाइड कर आप क्या करना है, मैंने आपको क्या बताया था, एक तो आ गया हमारा जनरल सिलेबस और एक आ गया हमारा स्पेशलाइजेशन। अब करना कैसे, Revise कैसे करना है वो हम बात करेंगे। देखो मैंने अभी आपको क्या किया है, हमारे एंड से क्या हो रहा है, हम लोग आपके टॉपिक टेस्ट कंडक्ट करवा रहे हैं, टॉपिक टेस्ट आपके चलते रहेंगे। तो पहली तो कोशिश ये रखनी है कि जो भी आप चैप्टर Revise कर रहे हो उसका टेस्ट भी साथ में अटेम्प्ट कर लो, ताकि एक कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो जाए। नहीं अगर उस पर मान लो नंबर आते, आपको एमसीक्यूज लगाने हैं, आप कहीं से भी लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ ट्रिपल एस बोला है तो ट्रिपल एस है, आपको जहां से भी मन करता है आप लोग एमसीक्यूज लगाओ। आपको लगेगा कि हाँ वो टॉपिक हमारा कवर हो चुका है। जैसे मान लो मैं किसी स्कीम्स के ऊपर आ जाता हूँ या इस पे आ जाऊँ, मान लो मैंने फूड एंड पर्सनल हाइजीन पढ़ा है, मैं उसको अपने नोट्स पे ही सर्कल कर दूंगा, ठीक है, मैं सर्कल कर दूंगा कि हाँ मैंने एक दिन ये पढ़ लिया है, मैंने इसके टेस्ट भी लगा दिए, टॉपिक भी कर लिया, नोट्स भी Revise कर लिए, ये टॉपिक हो गया, ठीक। पहले राउंड में हम लोग ये करेंगे। मान लो पहले राउंड में जब चीज़ हो जाएगी, दूसरे राउंड में क्या करेंगे, जब दोबारा इसको पढ़ेंगे, दोबारा Revise करेंगे तो हाईलाइटर लेके इसको हाईलाइट कर देंगे। दूसरी रिवीजन, तीसरी रिवीजन जब हम करेंगे तब हम पेन लेके इस टॉपिक को ही क्रॉस कर देंगे। जैसे जैसे ये क्रॉस हमारे बढ़ते जाएंगे हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा और ये चीज़ हमको करनी है। अब देखो कई लोग मॉर्निंग पर्सन होते हैं, आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग इसको इस तरीके से कर सकते हो। अब होगा क्या, ट्रिपल एस पे डेली बेसिस पे आपकी लाइव क्लास चलेगी। लाइव क्लास में क्या होगा, हम लोग डेली बेसिस पे 20 से 30 एमसीक्यू जो होंगे वो करेंगे। अब सीक्वेंस कैसा होगा मैं आपको वही बता देता हूँ। सीक्वेंस ऐसा होगा कि जैसे आज हम लोग अगर यूनिट सिक्स और फाइव कर रहे हैं, अगले दिन हम लोग करेंगे यूनिट फोर और थ्री, फिर हम करेंगे यूनिट टू और वन, उसके बाद हम करेंगे कंप्यूटर और साइंस, उसके बाद हम लोगों का चलेगा मैथ रीजनिंग प्लस जैसे आपका सिलेबस है इंग्लिश, और एक दिन चलेगा जीके जो 20 नंबर के है। मतलब रोज इन छह दिनों में आपका 120 नंबर का पूरा का पूरा पेपर ट्रिपल एस पे भी चलेगा, ठीक है। ये तो एक सीक्वेंस में होगा, ये हम लोग कर चुके हैं। आज हमारी हमारी इसकी टर्न है, कल ये होगा, फिर ये होगा, और ये सीक्वेंस में हमारा चलता रहेगा। तो आप लोग या तो वो टॉपिक रख सकते हो जिसका शाम को टेस्ट होगा, ठीक है। ये तो आ गया हमारे लिए। उसके अलावा जो आपने पढ़ना है आप उसको कर सकते हो। आप चार शिफ्टों में जो डिवाइड कर रहे हो, हो सकता है कि जैसे आप लोग मान लीजिए आज मैं जनरल सिलेबस में रख लेता हूँ कि मैं सुबह उठ के जीके पढ़ूंगा।
बीस नंबर की है। टॉपिक जो पढ़ना है एक दिन पहले डिसाइड कर लेना ताकि अगले दिन मैं उस पर सर्कल कर सकूँ और कॉन्फिडेंस के साथ सर्कल कर सकूँ। अगर मैंने पॉलिटिकल एंड फ़िज़िकल डिवीज़न रखा है तो मैं सुबह उठ के उसको पढ़ूँगी। जो भी आप लोग टॉपिक पढ़ रहे हो उसको अपने नोट्स को Revise करोगे। प्लस अगर आपने नोट्स को Revise कर लिया है, उसके बाद आप लोग टेस्ट दोगे। टेस्ट के बाद आप लोग उसके एमसीक्यूज लगाओगे। दो घंटे भी अगर आप इसको देते हो एक पर्टिकुलर टॉपिक को एक दिन में, अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, कितने टॉपिक है जरा काउंट कर लेते हैं। हमारे पास टॉपिक है टोटल यहाँ पे आठ। हर एक में दो भी होंगे तो इंटू दो कर दो तो सोलह दिन। मैक्सिमम ठीक है? और हमारे पास बत्तीस दिन है, हम इसको पूरी यूनिट को दो बार Revise कर सकते हैं। और एक बार जब आप लोग इसको, अब जैसे मान लो पॉलिटिकल फ़िज़िकल डिवीज़न की बात करी, आपने पहले दिन इसको पढ़ा, नोट्स को Revise कर लिया, उसके बाद टेस्ट को अटेम्प्ट किया, टेस्ट के अटेम्प्ट के बाद एमसीक्यूज को लगा लिया और उसके बाद सर्कल कर दोगे कि हाँ ये मैंने Revise कर लिया एक बार। दूसरी बार जब करोगे, दूसरी बार जब ये वापस सीक्वेंस रिपीट होगा, आप इसको हाईलाइट कर दोगे। तीसरी बार जब पढ़ोगे पेपर से पहले, तब इसको क्रॉस कर दोगे। और एक यहाँ पे ये तो आ गया एक सीक्वेंस। इसी तरीके से सीक्वेंस को हमें कंटिन्यू करना है। आप लोग पहले वो सेक्शंस को रखोगे जिसपे आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि मान लो मैं जो करता था, शाम के टाइम पे इंसान थक जाता है, दो घंटे पढ़ा, पंद्रह मिनट ब्रेक या तीस मिनट ब्रेक, खाना वगैरह खाया, उसके बाद वापस बैठे, फिर कोई सेक्शन उठा ली, मान लो यूनिट वन उठा लिया या यूनिट टू उठा लिया, एक स्पेशलाइजेशन एक जनरल की साइंस। शाम के टाइम पे इंसान थोड़ा सा थक जाता है, पढ़ने का मन नहीं करता, चाय बनाई, बैठे, घर वालों के साथ बैठे, मैथ रीजनिंग सॉल्व करना शुरू कर दिए, एसएससी के प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करना शुरू कर दिए, दस नंबर की सेक्शन यहाँ से प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है, कंप्यूटर के क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दिए, इंग्लिश को शुरू कर दिया। जिस सेक्शन में आपको लग रहा है कि शाम तक हम थक जाते हैं, इतना इफेक्टिव नहीं हो पाएगा, रात को वापस सोने से पहले वो सेक्शन उठा लो जो आपने पढ़ी हुई है। क्यों? क्योंकि जो नहीं पढ़ी वो पहले उठाएँगे, जिसपे अच्छा खासा होल्ड है। जैसे कि मान लो अगर मैं बात करूं यूनिट सिक्स की ही, यूनिट सिक्स हम लोगों ने पढ़ी है, क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो एक बार यूनिट सिक्स को Revise कर लिया। सेम सीक्वेंस में चीजें चलाएंगे, दो दो यूनिट्स के एक एक टॉपिक। अब क्या है, जैसे मान लो आज मैंने रखा है कि मैं यहाँ पे आज के दिन के लिए Ladli Beti scheme state marriage assistant कर दूंगी खत्म, उसके बाद फ़ूड एंड पर्सनल हाइजीन खत्म कर दूंगी। ये मेरा एक टारगेट था रात की शिफ्ट का कि रात को मैं ये दो टॉपिक्स को Revise करूंगी। अब आप लोग देखो ये कितने टॉपिक्स हैं टोटल, कितने टॉपिक्स हैं टोटल, छह टॉपिक्स हैं। क्या एक हफ्ते में आपकी एक यूनिट Revise नहीं हो सकती? बहुत टाइम है, आराम से हो सकती है। दो घंटे का टाइम दोगे एक यूनिट के एक टॉपिक को आराम से Revise होगी। पैनिक करने की जरूरत नहीं है। हम लोगों ने भी एग्जाम दिए हैं, हम लोगों ने भी पढ़ा है, हम लोगों ने भी क्वालिफाई किए हैं, हमें पता है। हाँ, जगदम अगर एक साथ एग्जाम डेट आ जाए सडनली, जब आप मेंटली प्रिपेयर ना हो, पैनिक होता है, सबको होता है, आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। खासतौर पे उन बच्चों को पैनिक ज्यादा होता है जो मेहनत करता है। ये एक फैक्ट है, ये आप लोगों को पता रखना है दिमाग में, ठीक है।
अब मान लो एक दिन रात के एक हफ़्ता लगा के मैं यूनिट फाइव खत्म कर रहा हूँ, अगले दिन मैं यूनिट फोर पे जाऊँगा तो उसके टोटल चार जो हैं टॉपिक्स हैं। आज मैंने सोच लिया कि मैं ट्रैफिकिंग, बेगरी और करप्शन को खत्म करूँगा, तो आप इसको दो घंटे रात की शिफ्ट में रखो। अगर आपने मान लो ये नहीं पढ़ा हुआ, अगर मान लो आपने सोशल इविल्स पढ़े ही नहीं है, आप इसको सुबह की शिफ्ट में रखो। और पेपर जो होगा, जो दिन डिवाइड होगा, वो दो सीक्वेंस में होगा। क्यों? क्योंकि कई बार क्या होता है, जीके पढ़ते हुए इंसान बोर हो जाता है। आप लोग उसके बाद अगर जीके के कंपोनेंट पे जाओगे, पहले वाले में ही अगर बोर हो रहे हो, जैसे मान लो आपने डेमोग्राफी सेंसस पढ़ा, नहीं मन कर रहा पढ़ने का, नेचुरल है, इंसान है, हो सकता है खुद को धोखा नहीं देना है। आप हज़ार लोगों को दे सकते हो, खुद को नहीं दे सकते हो। आपको उस टॉपिक को साइड में रखना है। आप लोग दूसरी शिफ्ट का टॉपिक उठा लो, ये आप लोग स्विच कर सकते हो। और अगर एक दिन में, मैं आपको बता रहा हूँ, आप लोग इसको करोगे, पंद्रह दिन में भी आपका पूरा सिलेबस हो जाएगा खत्म। क्यों? अब मैंने आपको बोला था कि सिलेबस को नोट डाउन करना, सिलेबस को नोट डाउन करना इसलिए जरूरी था। अगर मान लो आप लोग जब चीजें पढ़ते जाओगे कि आज मैं टेंसेस पढ़ूँगी, कल मैं रीअरेंज रीअरेंजिंग और जंबल सेंटेंस पढ़ूँगी, नरेशन पढ़ूँगी, मॉडल्स पढ़ूँगी, क्लॉजेस पढ़ूँगी, हफ्ते में ना ये आपके जो टॉपिक्स है ना ये खत्म होना शुरू हो जाएँगे। और आपका जब आप वापस से हर एक हफ्ते के बाद सिलेबस देखोगे ना, आपको मैक्सिमम पे सर्कल और क्रॉस बजा हुआ लगेगा और आपको लगेगा कि हाँ तैयारी हो रही है, रिवीजन हो रही है, नहीं भी रिवीजन पढ़ा हुआ तो हम लोग एटलीस्ट पढ़ तो रहे हैं, शुरू तो किया है। अब देखो ये होती है एक कंसेप्ट जिसमें हम लोग अपने दिन को यूटिलाइज कर सकते हैं चार शिफ्टों में। और देखो हमेशा याद रखना, रैंडम डायरेक्शंस में भागने से बेटर है हम लोग एक सीक्वेंस में, एक प्लान्ड वे में अगर चीज़ों को करेंगे तो हमें रिजल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा। ये फैक्ट है। अब कई बार क्या होता है, मान लो हम लोग चीज़ें पढ़ रहे हैं, चीज़ों को हम लोगों ने पढ़ लिया, अब उसको एग्जीक्यूट करना है, अब हमें उन चीज़ों को अटेम्प्ट करना है, क्योंकि देखो पेपर में नॉलेज वाले बच्चे ज़रूरी नहीं होता हर बार पेपर क्वालिफाई करें। बहुत सारे बच्चों को मैं जानता हूँ जिनको बहुत नॉलेज है, उनको आप कोई भी टॉपिक दे दो, कोई भी क्वेश्चन पूछो, वो आंसर कर देते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन कहाँ पे? एग्जीक्यूशन उन दो घंटों के बीच में। अब वो दो घंटों की एग्जीक्यूशन को हम लोग पहले पांच बार करेंगे। पांच बार मतलब से है कि टेस्ट के साथ। अब वो टेस्ट जो होंगे वो किस तरीके से होंगे, पहले टेस्ट में हो सकता है कि आप पूरा पढ़ के भी बैठो, आपके नंबर नहीं आए। उसका जो एनालिसिस होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनालिसिस में हम लोगों को चीज़ें सीखनी है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी मैं हर एक बच्चे से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि देखो क्या होता है कई बार ना हम लोग अपने आप को ऑलरेडी पैनिक है और डिमोटिवेट नहीं करेंगे। हम लोग जो है टेस्ट देंगे 26 तारीख को, आज डेट है 17, 10 दिन का टाइम ऑलमोस्ट आपके पास है। आप इसको इस तरीके से पहले एक बार Revise करो हर एक चीज़ को। मान लो मैं मेरे को अगर टेस्ट बेचने हो, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मैं अठारह को टेस्ट रख दूँ, हमारे पास टीम है, हम लोग बना के रख सकते हैं, मैं सत्रह आज टेस्ट रख दूँ, बट मैं नहीं चाहता कि मैं किसी बच्चे को डिमोटिवेट करूँ फालतू में। आप लोग छब्बीस को टेस्ट दो, उसके बाद हमारे पास चार दिन का टाइम होगा। ये अगले दिन प्रॉपर कट ऑफ़ आएगा, आप लोगों को प्रॉपर एनालिसिस मिलेगा, आप लोग खुद देखोगे कि हाँ ये ये चीज़ें अगर मैं गड़बड़ नहीं करती तो मैं सात से आठ नंबर बढ़ा सकती थी। और अगर हर टेस्ट में आपने पाँच से छः नंबर भी बढ़ाए, मान लो आज आप साठ या सत्तर पे स्कोर कर रहे हो और हर टेस्ट के प्रॉपर एनालिसिस, प्रॉपर रिवीजन, हर एक चीज़ के बाद हर एक टेस्ट में आप चार से पाँच नंबर बढ़ाते हो तो ये पाँच टेस्टों के बाद आपका स्कोर 95 प्लस भी चले जाएगा, जो कि बहुत होता है किसी भी क्वालिफाई करने के लिए एग्ज़ाम को। चीज़ों को समझो, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि जो चीज़ मैं आपको इस समय समझा रहा हूँ ये छः से सात साल का एक्सपीरियंस है, पढ़ाने का अलग है, खुद की तैयारी का अलग है, तो दस साल का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसको आपको नोट रखना है। सबसे पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया, पुराना सिलेबस प्रिंट आउट लिया है, उसको रख दो साइड पे। जिन बच्चों ने स्टार्टिंग में मेरी क्लास सुनी थी उन्होंने नोट करके रखा है, उसको भी रख दो साइड पे। आज का आपका काम क्या है, तीन बजे क्लास हम लोगों ने रखी हुई है। उसके बाद आपको बिल्कुल पहला काम अपनी तैयारी का ये रखना है कि मेरे को कुछ नहीं आता। दिमाग में अपने फिट कर लो कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा हुआ, ठीक है, मैं वापस से सिलेबस को नोट करूँगी। नोट करने के बाद मैं अपने आप को टास्क दूँगी, ठीक है। जैसे मैं खुद को टास्क देता हूँ, मैं आपको टास्क देता हूँ कि कल यूनिट थ्री और फोर करके आना। अब मेरा टास्क क्या रहता है, मुझे कल यूनिट थ्री और फोर को पूरे को पढ़ के उसमें से बेस्ट ट्वेंटी एमसीक्यूज निकालने हैं ताकि मैं बच्चों के पास लेके आऊँ। अब वो टास्क है, मैं दिन भर जितना मर्जी बिजी रहूँ मुझे वो चीज़ करनी ही करनी है। उसके साथ मैं जो धोखा करूँगा तो वो खुद के साथ धोखा होगा। आपके लिए ये टास्क रहता है कि आपको खुद को टास्क देना है, आपको ये जो स्केड्यूल है ये अपने हिसाब से बनाना है कि आज मैं सुबह के लिए जीके सेक्शन रख दूँगी। जीके सेक्शन में अगर मैंने आज जे एंड के जीके की भी मैं जे एंड के की हिस्ट्री रखी है तो आज मैं इसको पूरे तीन घंटे लगा दूं, चार घंटे लगा दूं। अगर इंटरेस्टिंग लग रहा है, जरूरी नहीं है कि दो घंटे की शिफ्ट सर ने बोली थी तो दो घंटे ही पढ़ना है, चार घंटे लगा दो, आराम से चीजों को पढ़ो, बिल्कुल रिलैक्स होकर चीजों को पढ़ो, चीजें जल्दी होंगी, ठीक है। पैनिक हो गई, हाँ आज क्या क्या कहाँ से शुरू करूँ, क्या करूँ क्या करूँ, ये करोगे तो कभी कुछ नहीं होने वाला। आराम से चीजों को करोगे हर एक चीज हो जाएगी। और मैं आपको कह रहा हूँ within fifteen days thirty first May तक जिन बच्चों ने तो चलो पढ़ा है, आप लोगों का रिवीजन खत्म हो गया होगा पहली बार सबका। अगर आप इस अप्रोच से जाओगे तो आठ घंटे बहुत होते हैं दिन के, चार शिफ्ट को आप लोग अपने अकॉर्डिंगली जो है चेंज कर सकते हो। पहला पॉइंट क्या करना है, सिलेबस को नोट करना है। हर एक टॉपिक की रिवीजन के बाद आपको क्या करना है, उसके टॉपिक टेस्ट को अटेम्प्ट करना है। हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग भी अब जितने भी हमारे टॉपिक टेस्ट हैं हम उसको जल्दी से जल्दी सारे अपलोड कर दें। यूनिट वाइज अभी हम लोग चला रहे थे। उसके बाद आपको एमसीक्यू सॉल्व करना है। एमसीक्यूज आप कहीं से भी कर सकते हो, ठीक है, आपको कहीं से भी गूगल से कर सकते हो, यूट्यूब से कर सकते हो, जहां से भी मिलते हैं। मैं कभी ये नहीं कहता कि आपको सिर्फ यही करना है, आपको जहां से मिलते हैं अंडर the sky आपको जो भी चीज मिलेगी अगर आपको सॉल्व करना, हाँ लेकिन वो रेलिवेंट होनी चाहिए, इरेलीवेंट चीज़ों को मत करना, ऐसे टाइम वेस्ट नहीं करना इतना भी हमें कि हम। और हाँ, एमसीक्यूज को सॉल्व कैसे करना है ये मैं आपको चीज़ बता दूं। मान लो हम लोग एक वीडियो पे गए, कोई एक वीडियो है चालीस मिनट की, ठीक है? चालीस मिनट की वीडियो है, हम लोग बैठे सुनने के लिए और वहाँ पे पाँच या दस एमसीक्यूज ही सॉल्व हुए। वो हमें नहीं करना। हमें क्या करना है, हमने जैसे पॉलिटिकल फ़िज़िकल डिवीज़न उठाया, उसके वीडियो को देखा, हमें पॉज रखनी है वीडियो, सिर्फ़ क्वेश्चंस को रीड करना है और उसके आंसर को दिमाग में रख लेना है। फास्ट फॉरवर्ड का ऑप्शन आता है ना, उसको फास्ट फॉरवर्ड करना है, आंसर सेम है, एक्सप्लेनेशन नहीं सुननी। फॉरवर्ड करते चलो, पाँच पाँच मिनट में पचास पचास मिनट की वीडियोस खत्म हो जाएगी। हाँ, जो क्वेश्चन नहीं पता, जो इसका आंसर हमें नहीं आता, उसको एक बार एक्सप्लेनेशन में सुन लेना है। ये अप्रोच से करोगे तो जो कई बार बच्चे क्या होते हैं, बैठते हैं पचास पचास मिनट, एक एक घंटा, दो दो घंटे की वीडियोस देखते हैं, प्रोडक्टिव उसमें कुछ भी नहीं होता। बट कोशिश करनी है कि ये चीज़ को अवॉइड करना है। अटेम्प्ट करना है फुल लेंथ टेस्ट को, जैसे कि वो आपका एक्चुअल एग्जाम हो। मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ, हर एक बच्चे को मैं बार बार ये चीज़ नहीं बोल पाऊंगा, आपको वो तभी अटेम्प्ट करना है। छब्बीस वाला तो हम लोग सब देंगे, ठीक है। उसको ये करना है कि एक्चुअल एग्जाम है, एक्चुअल एग्जाम की तरह दो घंटे शांत माहौल में बैठ के पूरा का पूरा टेस्ट देना है। उसके बाद आपको स्कोर नहीं देखना, आपको परसेंटेज देखनी है, रैंक भी नहीं देखना। पहले टेस्ट में सबको सब कुछ माफ़, उसके बाद हमें देखनी है कॉन्टिन्यूसली कि हमारी इंप्रूवमेंट कितनी हो रही है, ठीक है। इस चीज़ पे हम लोग काम करेंगे। हर एक टेस्ट के साथ हमें सीखना है कि क्या मिस्टेक्स ऐसी हैं जिसे हम अवॉइड कर सकते हैं, नेगेटिव मार्किंग कैसे कर सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको खुद पे ट्रस्ट करना है। ट्रस्ट किस चीज़ का करना है? देखो, सबसे ज़्यादा पैनिक इस टाइम पे वही बच्चा होता है जिसने मेहनत करी है। जिसने मेहनत ही नहीं करी वो बच्चा पैनिक नहीं होता। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखना। अगर आज आप लोगों को थोड़ी सी घबराहट हो रही है या आप पैनिक कर रहे हो या आपको समझ नहीं आ रहा शुरू कहाँ से करें, सर पढ़ा हुआ सब कुछ है, सब कुछ ही भूलने लग चुका है, ये उसी बच्चे के साइन है जिस बच्चे ने मेहनत करी है। अगर आपको ये सब चीज़ें हो रही हैं तो आप लोग सही ट्रैक पे हो, बट हमें इस चीज़ को ओवरकम करना है। ओवरकम कैसे करना है? एक प्रॉपर प्लान्ड वे में अपनी रिवीजन को तैयार करके। वो मैंने आपको पूरा यहाँ पे बताया किस तरीके से हम लोग चीज़ें कर सकते हैं। अगर आपके पास कहीं ऐसी हमारे साथ स्टूडेंट्स हैं जो मैरिड हैं, जिनके पास नहीं है ये टाइम निकालना, चार घंटे चार शिफ्ट्स में दो दो घंटे नहीं निकाल सकते, आप देखो क्या होता है, जब चैलेंजेस बड़े होते हैं तो उसका रिवॉर्ड भी बड़ा होता है। आप लोग ये नहीं कर पाते, आप दो शिफ्ट में कर दो, एटलीस्ट आप एक एक सेक्शन को लो। और ये कभी दिमाग में नहीं रखना कि यार वो बच्चा मेरे से इतनी मेहनत कर रहा है, वो आगे निकल गया, मैं पीछे रह गई। ये चीज़ कभी नहीं रखनी। क्यों नहीं रखनी मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि देखो आपकी मेहनत, कई बार क्या होता है, कम टाइम में इंसान ज़्यादा एफर्ट डालता है। जिसके पास पूरा दिन है, कई बार कम टाइम वाले उससे ज़्यादा एफर्ट डालते हैं। मैंने ये चीज़ें देखी हैं। हमारे साथ पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में एक मैम थे, उनकी शादी हुई थी, बेबी भी था, और मतलब मेरे को सबसे बड़ा एक सरप्राइज जब मिला था, क्योंकि वो कॉन्टिन्यूसली ना प्रैक्टिस करते थे, मेहनत करते थे, बहुत मुश्किल था उनके लिए चीज़ें करना। बट उनका जिस दिन मैसेज आया कि सर मैंने क्वालिफाई कर दिया, मैंने सारे जितने भी मुश्किलें थी, उनको क्रॉस करके क्वालिफाई कर दिया तो आपके साथ भी ये चीज़ सेम हो सकती है अनटिल एंड अनलेस आप लोग अपने साथ धोखा ना करो। क्योंकि देखो, मेरे साथ धोखा करना कोई बड़ी बात नहीं है। हम लोग यहाँ पे पढ़ाते हैं, हम लोग पढ़ाते रहेंगे। आज आप लोग साथ जुड़े हो, कल को कोई और बच्चे आएँगे। हम लोग खुद के साथ धोखा नहीं करेंगे, क्योंकि उसको चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम लोग अपने एंड से जितनी चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं, पाँच सौ रुपये में या छः सौ, सात सौ रुपये में हम लोग वो कर देते हैं ताकि बच्चा घर पे बैठ के आराम से पढ़ सके। मुझे नहीं लगता जे एंड के में क्या पूरे इंडिया में कोई इतने पैसे में आपको इतनी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है। हम लोग कैसे करते हैं वो हम लोग जानते हैं। हमारे को बस ये है कि किसी भी बच्चे को कल को ये ना हो कि यार इन्होंने हमें पढ़ाया नहीं। हम लोग टॉपिक टेस्ट करवा रहे हैं, सेक्शनल भी मैं अभी उसी में ही करूँगा, फुल लेंथ टेस्ट भी मैं उसी में करवाऊंगा। लेकिन आप लोगों से मेन ये है कि आपको ये चीज़ याद रखनी है। आप लोगों ने इसके लिए मेहनत करी है, आप लोगों ने इसके लिए दिन रात अगर एक करी है, अगर आप किसी हालात में नहीं भी कर पाए, क्योंकि मैंने आपको बताया ना इस एक महीने में बात बनती भी है और बात बिगड़ती भी है। तो ये जो एक महीना होगा, अगर आप इस पे के लिए पूरा एफर्ट, पूरा फोकस, जैसे हम लोगों की जो तीस लोगों की टीम है, हम लोगों ने सबने शिफ्ट किया है यहाँ पे कि बाकी जेके पी एस I constable सब चलता रहेगा, बट फिलहाल के लिए हमारी टॉप प्रायोरिटी पे सुपरवाइजर का एग्जाम है। इसके लिए पूरी टीम एफर्ट डालेगी और पूरी टीम कोशिश कर रही है कि आपको जेके एस एस बी के तरह मिलते जुलते पेपर ही बना के इस बार दे। अगर आप लोगों ने मेहनत करी है, आप लोग इसको ज़रूर लोगे, आप लोग इसको ज़रूर सिलेक्शन लिस्ट में आओगे। और ये हमारा स्केड्यूल है, इसको अटेम्प्ट करने के लिए दस दिन दिए हैं। दस दिन के लिए पहले मैंने आपको बताया है एक पूरा प्लान कि कैसे आप लोगों को चीज़ों को करना है। रिवीजन के बाद छब्बीस तारीख को टेस्ट देंगे, छब्बीस तारीख के टेस्ट के बाद सत्ताईस को उसका कट ऑफ डिस्कस करेंगे। मान लो आप लोग बीस नंबर पीछे हो कट ऑफ से, लेकिन वो आप छब्बीस तारीख को हो, छब्बीस मई को हो, तेईस जून तक हम लोग हो सकता है कि एक्चुअल कट ऑफ से दस नंबर ऊपर चले जाए। तो वो चीज़ को हमें सीखना है, फालतू में डिमोटिवेट नहीं होना है। टेस्ट अटेम्प्ट तभी करना है जब रिवीजन होगी। बाद में मेरे को आके कोई बच्चा अब ये मैसेज नहीं करेगा कि सर हमने फलानी जगह ये करा वो करा, फिर उसके बाद हम लोगों का ऐसे हो गया, हम डिमोटिवेट हो गए। वो चीज़ें अब हम लोग भी एंटरटेन नहीं करेंगे। बाकी ये पूरी स्ट्रेटेजी है, एक एक चैप्टर वाइज मैं आपको बता देता हूँ करना कैसे है। आपको एक बार हम ओवरव्यू दूंगा यहाँ पे मैं लास्ट में। जीके की अगर बात की जाए, देखो जीके की बात ये है कि जब हम लोग लाइव टेस्ट करवाएंगे ना शाम को, उसमें मैं वो क्वेश्चंस लेके आऊंगा जिसका लेवल सेम जेके एसएसबी का होगा। तो आपको वो खुद ब खुद जो शाम की क्लास होगी ना हमारी रोज साढ़े नौ बजे, वो एक आपको कॉन्फिडेंस की तरह, एक बूस्टर की तरह एक्ट करेगी, जिसमें रात को आप लोग आराम से सो पाओगे। अगर आप बीस में से पंद्रह प्लस भी स्कोर करोगे ना, तो आप लोगों को रोज रात को लगेगा कि नहीं यार तैयारी बहुत अच्छी जा रही है।
और मैं आपको गारंटी देता हूँ, ऐसा नहीं होगा कि मैं बिल्कुल बच्चों के क्वेश्चंस लेके आऊँगा, मैं क्वेश्चंस वही लेके आऊँगा जो जेके एस एस बी पूछती टेस्ट में हम लोगों का काम है कि हमें थोड़े से क्वेश्चंस को ट्रिकी डालना पड़ेगा, थोड़े से डिफिकल्ट डालने पड़ेंगे, ताकि ये बूस्टर जो है ओवर कॉन्फिडेंस में कन्वर्ट ना हो जाए। और प्लान को आप लोग ये जो पूरा हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, प्लान फाड़ फूड के साइड में फेंक दो कि भाई अपन ही राजा है, अपन को सब आता है, वो चीज़ भी हमें नहीं करनी है। तो इसीलिए पूरा एक प्लान्ड वे में हम लोग काम करते हैं। टेस्ट में क्वेश्चंस आपको थोड़े से डिफिकल्ट भी दिख सकते हैं, क्योंकि वो हम लोग इसलिए डालते हैं ताकि आप लोग क्वेश्चंस को स्किप करना सीखो। जो क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट है उसको पेपर में भी अटेम्प्ट नहीं करना होता। 120 में से 120 वाले की सिलेक्शन नहीं होती, आपको बस कट ऑफ क्रॉस करना है। टॉपर को भी नहीं पता होता आज की डेट में कि वो टॉप करेगा या उसको क्वालिफाई भी होगा। और आपको बता दूं वीएलडब्ल्यू के जो टॉपर्स थे वो बच्चे, जेकेपीएसआई के टॉपर्स, वो सब मिलके ना यहाँ पे हमारी टीम के साथ जुड़े हैं। हम लोग मिलके यहाँ पे टेस्ट वगैरह डिज़ाइन करते हैं आप लोगों के लिए। तो आप लोगों से बस यही है कि जब इतनी देर तक हम लोग टिके रहे हैं, अब थोड़ा सा टाइम और टिकना है। पढ़ाया हुआ आपको सब कुछ है, लेक्चर्स आपको सब मिल जाएंगे। जिसने नहीं भी पढ़ा, एक महीने में मैंने आपको बताना, बात बनती भी है और बात बिगड़ती भी है। बिगड़ती किसकी है? जो पैनिक करता है। तो पैनिक अगर अभी कर रहे हो तो कोई मसला नहीं है, सबके साथ हो रहा है, सब कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने मेहनत करी है, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि हम लोग करेंगे तो एक महीने में क्वालिफाई कर लेंगे, तो आप तब भी इसको कर लोगे। आपको बस मेहनत पे काम करना है। तो आज के लिए फिर सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये टेस्ट सीरीज देनी है, आपको ऐप पे मिल जाएगी। वहाँ पे डेली टॉपिक टेस्ट अपलोड हो रहे हैं। थर्टी फर्स्ट मई तक हम सारे टॉपिक टेस्ट अपलोड कर देंगे। उसके बाद रिवीजन आप लोग करते रहो। अभी तक हम लोगों ने जो टॉपिक टेस्ट अपलोड करे हैं उसमें जीके हमारी ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी, दो तीन टॉपिक्स बचे हैं। जीके के बाद इंग्लिश हमारी खत्म हो चुकी है। इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के हम लोगों ने ऑलमोस्ट खत्म कर दिए हैं। आपके स्पेशलाइजेशन के यूनिट वन टू के खत्म हो चुके हैं। अब थर्ड फोर्थ के भी आपको अगले हफ्ते हम लोग प्रोवाइड कर देंगे, फिर फिफ्थ सिक्स के उसके नेक्स्ट वीक कर देंगे। तो थर्टी फर्स्ट मई तक सारे अपलोड हो जाएंगे। जनरल साइंस और कंप्यूटर भी आपका यहाँ पे अपलोड हो जाएगा टॉपिक टेस्ट की फॉर्म में, ताकि आप लोग रिवीजन के साथ साथ टॉपिक टेस्ट भी अटेम्प्ट करते चलो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी I hope इस सेशन के बाद आपका थोड़ा जो एक पैनिक है या नर्वसनेस है वो कम हुई होगी। और लास्ट टाइम को याद रखना, अगर आप लोगों ने मेहनत करी है इसके लिए तो आप लोगों को ये चीज़ें मिलेंगी ही मिलेगी। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से आज रात को साढ़े नौ बजे, जिसमें आपका टेस्ट है हमारे टॉपिक का unit third and fourth specialisation की। तो इसको Revise कर लेना, आराम से पढ़ना, कोई ज़्यादा टेंशन की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास टाइम है। और अभी जो डेट है वो टेंटेटिव है, हो सकता है जेके एस एस बी आपको पूरी तरीके से तैयार करके एक हफ्ते का टाइम और दे दे। तो चलो उन सब चीज़ों पे नहीं सोचना है फिलहाल। ट्वेंटी थर्ड अगर बोला है तो ट्वेंटी थर्ड ही लास्ट डेट है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे जल्दी नए लेक्चर के साथ। Bye, take care, all the very best.